No guys, हम सब का problem एक ही होता है कि skin glow नहीं करती, color fair नहीं होता, कोई green भी असर नहीं करती, कोई dot का असर नहीं करता तो इस सब problems का solution भी एक है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाले हूँ So, welcome करती हूँ, मैं आपका अपने चैनल में जिसमें में different vlogs, food and beauties related अपने experiences शियर करती हूँ आज मैं आपको ऐससे detox water की recipe बताने वाली हूँ, जो ना सिरफ आपकी skin को fair करेगी, बलके आपकी skin में permanent glow लाएगी तो चलिए देखते हैं कि इस powerful से recipe को कैसे बनाते हैं, आपने तमाम tips को अच्छे से note करना है First of all, first tip, आपने पानी room temperature पे नहीं लेना, ठंडा नहीं लेना, आपने पानी को गरम करना है, इतना गरम करना है कि पानी boil की करीब आजाए boil होने के गरीब आजाए, उसमें bubbles बनने लग जाए, तो मैं आपको दिखाऊंगी भी किस तरह और खितना पानी हमने boil करना है Look at this case, इसमें छोटे छोटे बबल्स पर रहे हैं, अब आपने इसको ढखके इतना गरम करना है कि इसमें थोड़े बबल्स और ज्यादा बनने लग जाए, थोड़े मोटे बबल्स बनेंगे और आप इसको 2-3 मिनिट तक और चुले पर रख लें, या इसको गैस पर रखके आप गरम कर लें उसके बाद आपने जो चीज़े लेनी हैं, सबसे पहले आपने लेना है, लेमन उसको स्लाइस कर लेना है, दो लेमन लेनी है, और उनका बेज निकाल लेना है एक अद्रक का टुकड़ा लें, उसको लंबा लंबा काट लें, एक चमच जीरा लें, और हाफ चमच सौंफ लें, दो लेची लें यह सब चीज़ें आपने इसी क्वांटिटी में लेनी हैं, अगर आप पांच क्लास बना रहे हैं, अगर दस बना रहे हैं, तो डबल कर लीजिए और एक बात एक दिन में ही आपने पी के शीशे के आगे खड़े नी हो जाना के देखू मैं क्या रिजल्ट आया है कि 15 दिन के बाद जागे आपको रिजल्ट मिले गया और आपने इसको शामिल कर लेना जब तक आपकी जिंदगी है तब तक आपने पीना है फिर आपको कोई मसला नहीं होगा अब गर आप दो दिन पिएंगे फिर छोड़ देंगे तो फिर कोई फाइदा नहीं है तो इसको बनाना बहुत ही असान है पानी डालें और जो चीज़े आपने काट के रखे हैं वो पानी में एड़ करें उसे मिक्स करें और रखने तो रखने के बाद रखने का ये है कि आपने इसको 10-15 मिनट रेस्ट देनी है ताकि जितने भी आपने इंगेडियंट्स पानी में डाले हैं वो अच्छे से उसके साथ हल हो और पानी जो है वो उनका सारा जितने भी फाइदे अपने अंदर अब्सॉर्ब कर ले और एक पाव जब ये गलास पांच गलास पी लेंगे ना रात तक तो आप बड़ा ही फ्रेश फिल करेंगे ये तो आपको और जैड़िक ना किसी भी ड्रिंक से किसी बीड ड्रिंक से सॉफ्ट ड्रिंक से तो कहीं ज्यादा बहतर है, आप इतना फ्रेश और एक्टिव फील करते हो, कि मैं आपको क्या ही बता हूँ, आप जरूर ट्रै कीजिएगा, और मुझे फीडबैक भी जरूर दीजेगा ये इतना आपको कोई नहीं बताएगा इस तरह की डीप सोटरिक्स जैसे मैं आपको बता रही हूं तो अब मैंने लेमन के स्लैसिस जीरा साउफ अलाइची जो कुछ भी धा मैंने काटके रखा हूँ वो सब कुछ मैंने इसमें डाल दिया है तो अब डाल के इसको हमने डग के रख देना है मिक्स करना है मिक्स करना तो लाजमी है ना ताके पानी में अच्छे से सब कुछ हल हो जाए तो फिर इसको अपने डग के इसलिए रखना है ताके जितनी भी हमने चीज़ें इसमें डाली हैं जब तक पानी में जाके अपना सारा असर पानी में नहीं डालती तब तक आप इसको रखना है रखना कितने मिनट है पंदरा मिनट पंदरा मिनट रखने के बाद आप एक गलास पीजी आप इतना फ्रेश फिल करेंगे अब ये देखें 15 मिनिट के बाद इसकी लूप कुछ ऐसी है साब कुछ सारा कलर जो है लेची भी फूल चुकी है साउंफ जीरा भी बिलकुल पानी में इस तरह से हो गया और यानि कि इसका सारा जो अर्क है वो पानी में जा चुका है अब आप इसको इंच्वाइ कीजिये मैं चानके नहीं पीती आप चानके पीजिए जिस तरह मर्दी पीजिए आपकी मर्दी है लेकिन मुझे είसे ही अच्छा लगता है मैं लेमन भी खा जाती हूं जीरा भी खा लेथी सौंग भी खा लेती हूं तो कुछ भी मैं वेस्ट नहीं करती और ये मुझे बहुत अच्छे लगते हैं खाने में तो इसको डालीगे कितना अच्छा है आप सोच नहीं सकते किसी भी सॉफ्ट ड्रिंक से और मैं आपको एक बात की करंटी दे सकती हूं जब आप ये फुल गलास पांच पूरे दिन के पी लेंगे ना तो शाम को आप इतना फ्रेश फिल करोगे इतना हलका फिल करोगे ना कि मैं आपको बता नहीं सकती आप कहेंगे कि आज मैं बिल्कुल प्रफेक्टूम आपका वाटर जो आपके बोडी को नीड होती है 73% हमारी स्कीन वाटर से बनी है और जब हमारी स्कीन को इसका प्रॉपर वाटर मिलेगा तो हमारी स्कीन क्यों निगलो करेगी और जो चीज हम खाते हैं उसका ज्यादा असर होता है बजाए इसके जो हम चेहरे पे लगाते है तो अगर आपको मेरी वीडियो आज की बहुत ज़्यादा इंफर्मेटिव लगी है तो आपने वीडियो को लाइक जुरू करना है और चैनल को सब्क्राइब करना मत बुलें यह आपका प्यार होता है टेक कियर अल्ला हाफीज बाई बाई